Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, railway के Group D Exam में Static GK से जितने भी सवाल पूछे गए थे 17 august से लेकर के 26 august तक पूरे 21 shift में दोस्तों जितने भी Static GK के सवाल पूछे गए थे उन सभी को एक साथ डिस्कस करेंगे। सब मिला करके मुझे 150 क्वेश्चन मिले हैं। सभी के सभी दोस्तों 100% रियल क्वेश्चन हैं। अगर आपका एग्जाम दोस्तों अगर खत्म नहीं हुआ है, यानी थर्ड फेज फोर्थ फेज सब में है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि दोस्तों उसी तरह के सवाल ही पूछे जा रहे हैं, आपको पता चल जाएगा। और इसका दोस्तों जो फ्री pdf है वो हमारा application में मिल जाएगा। अगर download नहीं किया तो download कर लीजिएगा, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। साथ साथ दोस्तों इसी तरह का वीडियो अगर आप करंट अफेयर से चाहते हैं, पॉलिटिकल साइंस से चाहते हैं, तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो में लाइक कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों पहला सवाल देखते हैं। ये सारे सवाल दोस्तों 26 august के all shift Static GK के सवाल हैं। उसके बाद 25 august के देखेंगे, उसके बाद 24 august के देखेंगे, इसी तरह बढ़ते चलेंगे। तो पहला सवाल दोस्तों पूछा गया था, इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड की स्थापना कब हुई है? तो सही आंसर होगा दोस्तों 30 जून 1959 को हुआ था इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड का स्थापना। और इसका दोस्तों जो मुख्यालय है न्यू दिल्ली में स्थित है। और अभी वर्तमान में इसके चेयरमैन कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, मध्य प्रदेश की धूपगढ़ी चोटी में से कौन सी नदी निकलती है, यानी which river originate from Dhupgarh peak of Madhya Pradesh. तो सही आंसर होगा दोस्तों ताप्ती नदी निकलती है, ताप्ती नदी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट पूछा गया था ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं, यानी दोस्तों कितने हाइम्स हैं ऋग्वेदा में। तो सही आंसर दोस्तों हो जाएगा 1028 हाइम्स हैं। और ये भी याद रखिए कितने मंडल हैं, 10 मंडल हैं। और कितने मंत्र हैं दोस्तों, 10,462 मंत्र हैं। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था ब्रह्मपुत्र नदी पर कौन सा विश्व का सबसे बड़ा द्वीप मौजूद है? तो सही आंसर होगा दोस्तों उस द्वीप का नाम है माजुली द्वीप। ये सवाल दोस्तों हर बार हर रेलवे के एग्जाम में पूछा जाता है। ये आसाम में स्थित है। नेक्स्ट सवाल है पश्चिमी घाटी, अंडमान निकोबार एंड ओडिशा में कौन से वन पाए जाते हैं? तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं, ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है किस महोत्सव को ग्रामीण ओलंपिक के नाम से जाना जाता है? तो किला रायपुर स्पोर्ट्स फेस्टिवल को दोस्तों ग्रामीण ओलंपिक नाम से जाना जाता है। और ये फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? पंजाब का दोस्तों लुधियाना में। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था Static GK से, भारत की पहली पारा बैडमिंटन एकेडमी कहाँ स्थापित की गई? तो पहली पारा बैडमिंटन अकेडमी दोस्तों उत्तर प्रदेश का लखनऊ में स्थापित की गई। नेक्स्ट सवाल पूछा गया था उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया था? तो 1986 में लागू किया गया था। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व में कौन सा पशु संरक्षित है? तो चिंकारा पशु संरक्षित है, चिंकारा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है Central Institute of Indian Language यानी केंद्रीय भाषा संस्थान ये कहाँ पर स्थित है? इसका जो मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? मैसूर में स्थित है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था तीसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है?
तो हिंदी दोस्तों है पूरे पृथ्वी में दोस्तों तीसरी सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा है हिंदी, और पहले स्थान पर है इंग्लिश, दूसरे स्थान पर है मैंडरिन, याद रखिए, और चौथे स्थान पर कौन सा लैंग्वेज है? स्पेनिश। नेक्स्ट सवाल है, साहित्य में नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो रविंद्रनाथ टैगोर थे, सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है, अमृता देवी बिश्नोई ने किन पेड़ों के रक्षा हेतु बलिदान दे दिया? तो सही आंसर होगा दोस्तों खेजड़ी पेड़ों के लिए, खेजड़ी इसका सही आंसर होगा। और कहाँ से दोस्तों ये अमृता देवी बिश्नोई थे? ये राजस्थान के जोधपुर से। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे ये कब मनाया जाता है? 26 दिसंबर को मनाया जाता है। दोस्तों और एक बात आपको बताता हूँ, ये जो पूरा वीडियो देखने से आपको एक चीज़ पता चल जाएगा कि Static GK के कुछ ही ऐसे टॉपिक हैं जिससे कि दोस्तों सबसे ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं। जैसे कि दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय संगठन और राष्ट्रीय संगठन, बैंक से संबंधित, उसके बाद दोस्तों जातीय उद्यान से संबंधित, फोक डांस एंड लोक नृत्य से संबंधित, मुख्यालय और स्थापना वर्ष से दोस्तों सबसे ज़्यादा सवाल पूछे गए हैं, पता चल जाएगा आपको आगे। उसके बाद महत्वपूर्ण दिवस और तिथियां से संबंधित, उसके बाद दोस्तों जो पुरस्कार Static GK से संबंधित जो पुरस्कार हैं, किस पुरस्कार का स्थापना कब हुआ था, किस पुरस्कार किस फील्ड में दिया जाता है, और साथ साथ दोस्तों आपको मिल जाएगा फेस्टिवल यानी महोत्सव से संबंधित, सभी संगठन और उसका मुख्यालय से संबंधित, अंतर्राष्ट्रीय संगठन और मुख्यालय से संबंधित, खेल से संबंधित भी Static GK हैं। इन सभी का दोस्तों मॉक टेस्ट यानी टॉपिक वाइज क्विज हमारा application में मिल जाएगा। जरूर दोस्तों सभी को रिवाइज कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यहीं से ही सारे सवाल पूछे जा रहे हैं। जैसे कि दोस्तों आपको किसी भी टॉपिक का अगर डिस्कस करना है, जैसे कि मुख्यालय और स्थापना वर्ष, बस एक ही क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे 100 से भी ज़्यादा क्वेश्चन मिल जाएंगे, जैसे बंधन बैंक का स्थापना कब हुआ था। इसी तरह दोस्तों बार बार अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपको पूरी तरह से दोस्तों ये याद हो जाएगा। सभी चैप्टर का एक्सपेक्टेड क्वेश्चन दोस्तों दिया गया है, और जिस जिस टॉपिक से दोस्तों सवाल पूछे गए हैं और वो अगर यहाँ पे इंक्लूड नहीं है तो उसको भी दोस्तों हम ऐड करें। जैसे कि दोस्तों आज रात को डैम से संबंधित, नदी से संबंधित सभी क्विज यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे। और रिवीजन का दोस्तों सबसे बेस्ट तरीका है, अभी क्विज के माध्यम से सभी टॉपिक को आपको रिवाइज करना है। सब मिला करके 2000 क्वेश्चन है Static GK के, बस एक बार दोस्तों प्रैक्टिस कर लीजिए Group D Exam देने से पहले। साथ साथ दोस्तों current affair, science, history, political science सभी का दोस्तों इसी तरह मिल जाएगा। बस दोस्तों क्विज के माध्यम से सभी को प्रैक्टिस करना है। सब मिलाकर दोस्तों जीके के 5000 क्वेश्चन है, साइंस के भी 5000 क्वेश्चन है, और 50% कंटेंट कंप्लीटली फ्री है। बाकी 50% को अगर आप अनलॉक करना चाहते हैं और जितने भी पेड और प्रीमियम pdf हैं सभी को अनलॉक करना चाहते हैं और साथ साथ application से भी एडवर्टाइजमेंट को हटाना चाहते हैं तो बस एक छोटा सा पैकेज लेना पड़ेगा। 90% pdf भी फ्री है हमारा application में, और इस वीडियो का pdf कंप्लीटली फ्री मिल जाएगा। कहाँ पे मिल जाएगा? यहाँ पे देख सकते हैं pdf सेक्शन का जो जीके ओनली एनालिसिस में आपको दोस्तों मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नाबार्ड का फुल फॉर्म मैंने बता दिया था। इसका जो हेडक्वार्टर है मुंबई में स्थित है। इसका जो स्थापना 1982 में हुआ था।
दोस्तों चेयरमैन कौन है? जी आर चिंताला इसके चेयरमैन हैं। और नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, which language is an official language in both Sri Lanka and Singapore. यानी दोस्तों श्रीलंका और सिंगापुर में दोनों में एक आधिकारिक भाषा जो है कौन सा है? तो तमिल दोस्तों इसका सही आंसर होगा, तमिल सही आंसर है। और ये भी याद रखिए दोस्तों, तमिल दोस्तों साथ साथ मलेशिया और मॉरिशियस में भी बोला जाता है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों, दिगंबर किस धर्म से संबंधित हैं? तो दिगंबर जो है ये जैन धर्म से संबंधित हैं। दिगंबर श्वेतांबर आप पढ़े होंगे। और साथ साथ दोस्तों बौद्ध धर्म से हीनयान और महायान बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। काल बैसाखी किस राज्य से संबंधित है? तो पश्चिम बंगाल से संबंधित है काल बैसाखी। मानसून के समय दोस्तों जो आंधी तूफान आता है उसको काल बैसाखी कहते हैं। नेक्स्ट सवाल दोस्तों जो पूछा गया था त्योहार से संबंधित, हॉर्नबिल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो नागालैंड में मनाया जाता है, इसका सही आंसर होगा नागालैंड। निसिल इंडिया ने पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित की थी? तो फर्स्ट जो फैक्ट्री दोस्तों निसिल इंडिया ने स्थापित किया था मोगा में किया था। कहाँ पे? इंडिया का मोगा में किया था, जो कि पंजाब का एक शहर है। कब दोस्तों? 1959 को स्थापित किया था। तो हमारे भारत में कितने नेशनल पार्टी हैं पूछा गया था, तो सब मिला करके 8 नेशनल पार्टी हैं हमारे भारत में। नेक्स्ट सवाल दोस्तों 25 august का सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। भारत में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो तमिलनाडु इसका सही आंसर होगा। लंबी मूछों की प्रतियोगिता यानी माउस्टेज कंटेस्ट दोस्तों ये किस मेला में आयोजित की जाती है? तो राजस्थान का पुष्कर मेला में ये आयोजित की जाती है। नेक्स्ट सवाल है, अल्पसंख्यक अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 18 दिसंबर को दोस्तों मनाया जाता है। मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार ये इससे संबंधित सही कथन कौन सा है, ये सवाल पूछा गया था। तो दोस्तों ये खेल से संबंधित है, हमारा भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। 2021 में जो जितने पुरस्कार दिए गए हैं सभी को जरूर रट लीजिएगा। इसका नाम दोस्तों बदल करके august 2021 को मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किया गया। इसका जो पहला नाम था राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था, केंद्रीय भारतीय भाषा संस्थान कहाँ स्थित है? दोस्तों मैसूर इसका सही आंसर होगा। इसका जो स्थापना 1969 में किया गया था। रोवर्स कप दोस्तों ये किससे संबंधित है? ये फुटबॉल खेल से संबंधित है। नेशनल वुमेन्स डे कब मनाया जाता है? राष्ट्रीय महिला दिवस ये 13 फरवरी को दोस्तों मनाया जाता है। जो 2022 में इसका थीम क्या रखा गया था? Gender equality today for sustainable tomorrow. और ये भी याद रखिए, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? तो 8 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर स्थित है? नर्मदा नदी पर स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, भारत में मानसूनी हवाएं हरियाणा, पंजाब, वेस्ट यूपी में यानी पश्चिम उत्तर प्रदेश में कब आती है? तो जुलाई महीने में दोस्तों आती है, जो कि आपके ऑप्शन में दिया गया था। नेक्स्ट दोस्तों, मकर रेखा के बारे में सही कथन कौन सा है, सवाल पूछा गया था। तो मकर रेखा दोस्तों ये दक्षिण गोलार्ध में भूमध्य रेखा के समांतर 23 डिग्री 30 मिनट डिग्री पर स्थित है, याद रखिए। नेक्स्ट सवाल है। नेक्स्ट दोस्तों, भारत में किस तरह के राजनीतिक प्रणाली है? तो बहुदलीय राजनीतिक प्रणाली है, सही आंसर होगा बहुदलीय।
नेक्स्ट दोस्तों पूछा गया था Static GK से पोंगल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है, यानी किस राज्य से संबंधित है? तमिलनाडु राज्य से संबंधित है। यह सवाल दो बार पूछा गया है और इसमें दोस्तों सूर्य की पूजा किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों है विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को मनाया जाता है। जितने भी दिवस दोस्तों जनवरी से लेकर के जून महीने तक सभी को ठीक से रट लीजिएगा, सभी का थीम भी याद रखिएगा। GK Kraze application में अपलोड हो चुका है और अगर आप चाहते हैं 2021 में भी जितने भी दिवस मनाए गए हैं उसको भी वहां से रट सकते हैं। नेक्स्ट सवाल है गारो खासी जयंतिया पहाड़ियाँ किसका भाग है? ये सभी पहाड़ियाँ दोस्तों ये मेघालय पठार का यानी मेघालय प्लेट्यू का। नेक्स्ट सवाल दोस्तों पूछा गया था कुल्लू घाटी जो कांगड़ा का, ये कहाँ पाई जाती है? सही आंसर होगा हिमाचल प्रदेश में पाई जाती है। कुल्लू घाटी यानी कुल्लू वैली ये भारत के हिमाचल प्रदेश के स्थित एक हिमालय घाटी है। नेक्स्ट सवाल दोस्तों देशबंधु किसका नाम है पूछा गया था, तो चितरंजन दास का दोस्तों निकनेम है देशबंधु। ये सवाल कई बार रिपीट भी हुआ है पिछले साल के ग्रुप डी एग्जाम में। स्वराज पार्टी का स्थापना दोस्तों इन्होंने किया था 1923 में। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, यूएनईपी का फुल फॉर्म पूछा गया था। यूएनईपी का फुल फॉर्म क्या होता है? United Nation Environment Programme. UNESCO का फुल फॉर्म क्या होता है? इसी तरह United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. Next सवाल है अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा ये कहाँ से गुजरती है? तो इंटरनेशनल डेट लाइन दोस्तों कहाँ से गुजरती है? ये प्रशांत और अंटार्कटिक महासागरों से गुजरती है। सही आंसर जो कि आपके ऑप्शन में दिया गया था। भारत में मराठी भाषा किस रैंक पर है? तो तीसरा रैंक पर है भारत में मराठी भाषा। जो पहला रैंक में है दोस्तों हिंदी, दूसरे रैंक पर है बंगाली। सूर्य अस्त होने से कितने मिनट बाद दोस्तों दिखाई देता है? कितने मिनट तक? दो मिनट तक दिखाई देता है। नेक्स्ट दोस्तों Static GK के सवाल 26 august में जितने भी पूछे गए थे सभी को देखते हैं। तो मकर संक्रांति किस महीने में मनाया जाता है? तो जनवरी के महीने में दोस्तों मनाया जाता है मकर संक्रांति। तमिलनाडु में इसे पोंगल नामक से जाना जाता है, पोंगल उत्सव। जबकि दोस्तों कर्नाटक, केरल और आंध्र प्रदेश में इस त्यौहार को सिर्फ संक्रांति ही कहते हैं। विश्व आर्द्रभूमि दिवस ये कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को दोस्तों मनाया जाता है। इसका थीम क्या था? Wetland action for people and nature. Next सवाल है दुनिया में बोलने वालों की कुल संख्या के हिसाब से बंगाली भाषा विश्व में कितने नंबर पे आता है? तो सातवें नंबर पे आता है। पूरा लिस्ट देख लीजिए यहाँ पे, English, Mandarin, Hindi, Spanish, French, Arabic, Bengali, जो कि सातवें नंबर पे आता है। रेड सैंडर्स यानी रेड सैंडलवुड वृक्ष दोस्तों भारत में कहाँ पाए जाते हैं? आंध्र प्रदेश में पाए जाते हैं। पर्यावरण प्रेमी पंत बिश्नोई ये किस राज्य में है, किस राज्य से संबंधित है? ये राजस्थान राज्य से संबंधित है। दोस्तों नेक्स्ट है भारत में स्वर्ण पर ऋण देने वाला एकमात्र बैंक कौन सा है? तो सही आंसर होगा मुथूट फाइनेंस बैंक। भारत में कुल कितने भाषा विश्वविद्यालय हैं? तो छह लैंग्वेज यूनिवर्सिटी यानी भाषा विद्यालय हैं। सभी को यहाँ पे पढ़ सकते हैं और pdf में दोस्तों सभी को रट लीजिए। इंदिरा गांधी ने रुपए का अवमूल्यन कब किया था? तो 1966 में किया था। बुद्ध को दोस्तों ज्ञान प्राप्ति कहाँ से हुई थी? तो बोध गया में दोस्तों हुई थी, बोधि वृक्ष के नीचे।
महेंद्रगिरी पर्वत किस राज्य में स्थित है? ओडिशा राज्य में स्थित है। ओडिशा का रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट, गजपति रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। नेक्स्ट सवाल है, भारत में नोट छापने का एकमात्र प्राधिकरण किसके पास है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया इसका सही आंसर होगा। नाट्यांजलि उत्सव तमिलनाडु में कब मनाया जाता है? तो महाशिवरात्रि को मनाया जाता है। अब चलिए 23 august के सभी Static GK के सवाल देखते हैं। निशागंधी नृत्य उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो केरल में दोस्तों मनाया जाता है निशागंधी डांस फेस्टिवल। किसके द्वारा? केरल पर्यटन विकास निगम द्वारा। कौन सा शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो बंगाली नृत्य दिया गया था, ये एक शास्त्रीय नृत्य नहीं है। तो भारतनाट्यम, कथक, कथकली, कुचिपुड़ी, ओडिसी, मणिपुरी, सत्रिया, मोहिनीअट्टम, ये सारे के सारे दोस्तों शास्त्रीय नृत्य हैं हमारे भारत के। नेक्स्ट सवाल है, यमुना नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो चेनाब नदी आपके ऑप्शन में दिया गया था, सही आंसर होगा। और ये भी याद रखिए, यमुना की सहायक नदी सब कौन से हैं? Sindh river, Tons, Chambal, Hindon, Betwa and Ken. और यमुना नदी दोस्तों वो भी एक सहायक नदी है, किस नदी का? गंगा नदी, जो दोस्तों यमुनोत्री नामक जगह से निकलती है। यमुना नदी कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री नामक जगह से, और दोस्तों प्रयागराज में ये गंगा से मिल जाता है। मदर टेरेसा ने मिशन रीच ऑफ चैरिटी की शुरुआत कब की थी? तो 1950 में अक्टूबर 7 को की थी। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन भारतीय भौगोलिक क्षेत्र सिंधु से ब्रह्मपुत्र नदी तक लगभग 2500 किलोमीटर फैला हुआ है? तो हिमालय इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, भारत के खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील कौन सी है? तो चिल्का झील इसका सही आंसर होगा, ये ओडिशा में स्थित है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी नहीं है, सवाल पूछा गया था। गंडक ये एक सहायक नदी नहीं है, तो गंडक गंगा की एक सहायक नदी है। नेक्स्ट सवाल है, देशबंधु चितरंजन दास, इनका जो नाम है चितरंजन दास, इनका पेशा क्या था? तो वकील थे ये। नेक्स्ट सवाल है, जैन धर्म से संबंधित जल मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो किंग नंदी वरदान इसका सही आंसर होगा, 528 बीसी में इसको किए थे। ये जो जल मंदिर दोस्तों कहाँ स्थित है? ये पावापुरी में स्थित है, जो कि बिहार का जिला है। नेक्स्ट सवाल है, दक्षिण भारत में फसल कटाई संबंधित कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो पोंगल और ओणम दोनों मनाए जाते हैं, याद रखिए पोंगल तमिलनाडु में मनाया जाता है, ओणम केरल में मनाया जाता है। नेक्स्ट सवाल है कि कौन सा प्रोटोकॉल जो 1987 में हुआ था जिसने कि सी एफ सी एस को यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन को फेज आउट किया था? तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इसका सही आंसर होगा। अब चलिए 22 august के सभी Static GK के सवाल देखते हैं। छोटा नागपुर पठार किस राज्य में स्थित है? झारखंड राज्य में स्थित है। इसका जो बड़ा हिस्सा झारखंड राज्य में स्थित है और कुछ हिस्सा दोस्तों ओडिशा, बिहार, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़ में भी स्थित है। पराक्रम दिवस किसकी जयंती के लिए मनाया जाता है? सुभाष चंद्र बोस की जयंती के लिए मनाया जाता है। कब मनाया जाता है दोस्तों? 23 जनवरी को मनाया जाता है। बौद्ध धर्म से संबंधित ग्रंथ कौन सा है? त्रिपिटक इसका सही आंसर होगा। सिंधु दर्शन फेस्टिवल दोस्तों ये किस यूटी में आयोजित किया जाता है, किस यूनियन टेरिटोरी में? तो लेह लद्दाख में दोस्तों ये किया जाता है। और ये कब किया जाता है? गुरु पूर्णिमा के दिन पर किया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, प्रोफेसर पीसी महालनोबिस ये किसकी स्थापना किए थे? इंडियन स्टैटिस्टिकल इंस्टीट्यूट का स्थापना किए थे। कब दोस्तों? 17 दिसंबर 1931 को। भारत की पहली पारा बैडमिंटन एकेडमी कहाँ स्थापित की गई थी? लखनऊ में। ये सवाल दो बार रिपीट हुआ है, 26 august को भी पूछा गया था, 22 august को भी पूछा गया था। जून 2022 तक कितने शास्त्रीय भाषाएं हैं? तो 6 शास्त्रीय भाषाएं हैं, सही आंसर हो जाएगा। मेघालय का गारो जनजाति का फेस्टिवल कौन सा है? तो वंगला इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, मध्य प्रदेश में परंपरागत वर्षा जल संग्रहण विधि कौन सी है? तो बंदिश दोस्तों उसका नाम है। लिविंग रूट ब्रिज ये दोस्तों किस राज्य में स्थित है? तो जीवित जड़ सेतु दोस्तों ये किस राज्य में स्थित है? मेघालय राज्य में स्थित है। किस राज्य में दोस्तों सागा दावा फेस्टिवल मनाया जाता है? सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। ये एक दोस्तों ट्रिपल ब्लेस फेस्टिवल भी इसको कहा जाता है। किसके द्वारा मनाया जाता है? बुद्धिस्ट लोगों के द्वारा मनाया जाता है। त्रिपुरा ने कौन सा कोकबोरोक दिवस 2022 में मनाया है? तो 44वां कोकबोरोक दिवस 2022 में मनाया है। 1969 में कितने प्राइवेट बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ? 14 प्राइवेट बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ। झारखंड की जी यू ए माइंस में किस खनिज का उत्पादन किया जाता है? आयरन ओर का दोस्तों उत्पादन किया जाता है। ईसाई धर्म का पवित्र ग्रंथ क्या है? बाइबल इसका सही आंसर होगा। कौन सा स्थान बौद्ध धर्म से संबंधित नहीं है? तो ग्वालियर दोस्तों इसका सही आंसर होगा। और बाकी जो ऑप्शन में दिए गए थे बोधगया, सारनाथ, कुशीनगर, ये सारे के सारे संबंधित हैं। जियोमॉर्फोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? भू आकृतियों और भू आकृतियों का विकास का अध्ययन किया जाता है। सेंट कैथेड्रल एक चर्च जो है किस राज्य में स्थित है? गोवा राज्य में स्थित है। इसी तरह के सभी महत्वपूर्ण चर्च यहाँ पे देख सकते हैं। सभी को दोस्तों आप pdf से पढ़ लेंगे। 17-18 august को जितने भी Static GK के सवाल पूछे गए थे चलिए डिस्कस करते हैं। बंधन बैंक का स्थापना कब हुआ था? 2001 में हुआ था। विकिपीडिया में 2015 दिया गया है और आपके ऑप्शन में दोस्तों एग्जाम में 2001 ही दिया गया था। तो इसका हेडक्वार्टर दोस्तों कलकत्ता वेस्ट बंगाल में स्थित है। इसके चेयरमैन अनूप कुमार सिन्हा है। नेक्स्ट सवाल है दोस्तों, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो स्वामी विवेकानंद ने 1897 में की थी। फर्स्ट रिपब्लिक डे कब मनाया गया? 1950 को, जनवरी 26 1950 को मनाया गया। त्रिपुरा की भाषा कौन सी है? बंगाली और कोकबोरोक दोनों भाषाएं त्रिपुरा की भाषा। फर्स्ट मारुति सुजुकी 800 कब लॉन्च की गई थी? तो 1983 को 14 दिसंबर को लॉन्च की गई थी। चर्च से संबंधित दो या तीन सवाल पूछे गए हैं, तो सभी महत्वपूर्ण चर्च को याद रखिएगा हमारे भारत के।
सिडबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? लखनऊ में स्थित है। नदी विसर्प दोस्तों कैसे बनाती हैं? ज्योग्राफी का सवाल है। तो दोस्तों टेढ़े मेढ़े रास्तों से होकर के बहने के कारण नदी विसर्प बनाती हैं, यानी रिव्यूलेट बनाती हैं। कौन सा आंदोलन चिपको आंदोलन से संबंधित नहीं है? ये एक हिंसावादी आंदोलन था, ये सरासर गलत है। हमारा भारत का दोस्तों एरिया कितना प्रतिशत होगा पूरे पृथ्वी का एरिया से? तो 2.4% इसका सही आंसर होगा। इंडिया दोस्तों पूरे वर्ल्ड का सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री है। तमन्ना का फुल फॉर्म पूछा गया था, try and measure aptitude and nature natural abilities. Next सवाल दोस्तों पूछा गया था, एशियाटिक लायन सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? गुजरात का गिर फॉरेस्ट में पाए जाते हैं। साल, सागौन, शीशम, कुसुम किस वन के उदाहरण हैं? तो उष्णकटिबंधीय आर्द्र पर्णपाती वन के उदाहरण हैं। इनमें से राजा राममोहन राय किसकी स्थापना की थी? आत्मीय सभा की स्थापना की थी। मुगल के द्वारा दोस्तों जो फर्स्ट प्लान सिटी था वो क्या था? फतेहपुर सीकरी, जिसको कि दोस्तों 1986 में यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में सम्मिलित किया गया। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, इस्लाम धर्म के संस्थापक कौन है? तो इस्लाम धर्म के संस्थापक हैं हजरत मोहम्मद। मैंग्रोव वन कहाँ पाया जाता है? पश्चिम बंगाल में पाया जाता है। पोंगल में दोस्तों किस भगवान का पूजा किया जाता है? तो सूर्य भगवान का पूजा किया जाता है। नेक्स्ट सवाल है, भूतापीय पावर प्लांट ये कहाँ पर स्थित है? हिमाचल प्रदेश में स्थित है। मैंगो शावर आम वर्षा दोस्तों ये जो है कब होती है? तो ग्रीष्म ऋतु में होती है। रेयर डिजीज डे दोस्तों ये कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को मनाया जाता है। उपनिषद में उप का मीनिंग क्या है? निकट या समीप, इसका सही आंसर होगा। Steel authority of India limited SAIL की स्थापना कब हुई थी? तो 1954 में हुई थी। अभी वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? सोमा मंडल। गोसीखुर्द इरिगेशन प्रोजेक्ट किस राज्य का इरिगेशन प्रोजेक्ट है? महाराष्ट्र का। 2011 की जनगणना के अनुसार 8.3% कौन सी मातृभाषा के रूप में बोली जाती है? तो बांग्ला भाषा इसका सही आंसर होगा। इनमें से कौन सा डायरेक्ट टैक्स नहीं है? एक्साइज टैक्स दोस्तों ये एक डायरेक्ट टैक्स नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स है। नेक्स्ट सवाल है, कोपरा का फुल फॉर्म पूछा गया था, कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट, इसका सही आंसर होगा। इंडिया म्यूजियम एक्ट कब लागू हुआ था? 1910 में दोस्तों लागू हुआ था। भारत की राष्ट्रीय आय को सबसे पहले किसके द्वारा मापा गया था? दादा भाई नौरोजी को। माओ सिनराम किस पहाड़ी की तरफ है? खासी पहाड़ी की तरफ है। नवरोज त्योहार किनके द्वारा मनाया जाता है? तो दोस्तों ये पारसी लोगों के द्वारा ईरान में मनाया जाता है। किस देश में? ईरान में मनाया जाता है। हाजी अली दरगाह कहाँ पर स्थित है? ये मुंबई का वर्ली तट में स्थित है। Poverty and un British rule in India का पुस्तक जो है इसका लेखक कौन है? दादा भाई नौरोजी। कौन सी नदी अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है? नर्मदा नदी निकलती है। हाजी अली की दरगाह कहाँ स्थित है? ये महाराष्ट्र मुंबई में स्थित है। संगाई हिरण किस राज्य का राजकीय पशु है? तो मणिपुर का राजकीय पशु है संगाई हिरण।
राज्य और उससे संबंधित आधिकारिक भाषा पूछा गया था, उनका कलम मैचिंग करना था। केरल कन्नड़ दिया गया था जो कि गलत है। तो कर्नाटक का जो लैंग्वेज है वो कर्नाटका का लैंग्वेज है, केरल का लैंग्वेज। नेक्स्ट सवाल है, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन किस राज्य में पाए जाते हैं? केरल राज्य में पाए जाते हैं। चला लोकु त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। दोस्तों एड्स का फुल फॉर्म क्या है? एड्स का फुल फॉर्म है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। जैन धर्म में जीन का अर्थ क्या होता है? तो विजेता यानी विनर होता है। तो आखिरी सवाल है, पेरियार नदी कहाँ से निकलती है? केरल से निकलती है। अगर दोस्तों आपको किसी और टॉपिक के ऊपर क्वेश्चन आंसर चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। हमारा application को जरूर download कर लीजिए और यहाँ से दोस्तों सभी को प्रैक्टिस कर डालिए। इससे दोस्तों आपका सबसे कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन रिवाइज करके आप अच्छे मार्क ला सकते हैं अपना रेलवे Group D Exam में। तो फिर मिलेंगे दोस्तों इसी तरह का किसी और वीडियो में, और भी महत्वपूर्ण टॉपिक ऐड किए जाएंगे हमारा application में। रोज़ दोस्तों 200 से 300 सवाल ऐड किए जाते हैं, तो भरोसा रखिए ये application फ्यूचर में भी आपको बेस्ट कंटेंट ही देता रहेगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।